ये बीजेपी तो अपना डायलॉग मार रही है कि हम 400 पार है, उनका कोई मुद्दा नहीं है। बीजेपी और Congress दोनों के सिंबल निर्जीव हैं। आप ईडी, इनकम टैक्स, सीबीआई का बेजा इस्तेमाल कर रहे हैं, मनमानी कर रहे हैं आप। हालात इतने खराब है कि Congress के खाते सीज हो गए, केजरीवाल बंद हो गए। आज केजरीवाल को बंद किया गया, हो सकता है लोकसभा चुनाव के बाद हम सबका नंबर आ जाए Congress के नेताओं। हम बचेंगे नहीं बचेंगे ये तो वक्त बताएगा। सावधान हो, लोकतंत्र को और संविधान को बचाने के लिए मौका आया, बीजेपी को हटाओ, तभी लोकतंत्र बचेगा, संविधान बचेगा। नहीं तो दहशत के इस माहौल में बीजेपी मनमानी करेगी और आने वाले समय में चुनाव बंद हो जाएगा।
राजस्थान में लोकसभा चुनावों का बिगुल बज चुका है और रण छिड़ चुका है। तमाम जो नेता हैं वो अपनी अपनी पार्टी के जीताऊ जीताऊ कैंडिडेट को टिकट दिलाने में लगे हैं और टिकट बंटवारा हो भी चुका है। हाल फिलहाल जयपुर शहर से pratap singh khachariyawas को टिकट मिला है, सुनील शर्मा का टिकट काटा गया है और मेरे साथ जयपुर शहर से pratap singh khachariyawas मौजूद हैं, हम उनसे बात कर लेते हैं। सर, सबसे पहले तो ये है कि सुनील शर्मा का टिकट काटा गया और आपको दिया गया है, आपने मना कर दिया था पार्टी को, बावजूद किस प्रकार देखते हैं इस पूरे मामले को?
देखिए, बहुत पुराना मामला हो गया और अब ये सब बातें पीछे छूट गई। Congress मजबूती के साथ आगे बढ़ रही है, लोगों का भारी समर्थन हमको मिल रहा है। और जब सरकार के खिलाफ डिबेट होने लगे और 10 वर्ष के काम का जनता में हिसाब किताब की चर्चा होने लगे, आप समझ लीजिए कि केंद्र की सरकार जा रही है। मैं 4-5 दिन से जो लोगों में घूम रहा हूँ, पार्कों में जा रहा हूँ, लोग आगे बढ़कर समर्थन कर रहे हैं और साफ कह रहे हैं कि आप लोगों को कोई दबाव में आने की ज़रूरत नहीं है। बहुत अच्छा आप लोगों की इमेज है, आपकी राजस्थान की Congress की गहलोत सरकार ने बहुत अच्छा काम किया और देश में देश की इमेज करेंसी से बनती है और आप जानते हैं रुपया हमारी करेंसी है। इन्होंने वादा किया था कि रुपये की वैल्यू बढ़ेगी डॉलर के मुकाबले। उस वक्त जब मनमोहन सिंह जी ने सरकार छोड़ी 2014 में, तब एक डॉलर के मुकाबले रुपए की कीमत 38 से 40 रुपये थी। आज 92 रुपये पार चला गया, तो रुपया तो पिट गया। बीजेपी मजबूत हो गई लेकिन रुपया पिट गया। देश की करेंसी को आपने कमजोर कर दिया। अब आपने नोटबंदी की, पूरे दुनिया में जब यहाँ से लोग जाते हैं तो इंडिया की करेंसी नहीं लेते, बदलते नहीं है कि तुम्हारे यहाँ तो रोज़ करेंसी बदलते हैं, 500 हज़ार का नोट बदल दिया, 2000 का बदल दिया, फ़ायदा किसको हुआ? काला धन लेकर आऊँगा, अच्छे दिन आ जाएंगे, 15 लाख घर में पहुँचा दूंगा। उन पर चर्चा नहीं करना चाहते। नोटबंदी पर चर्चा क्यों नहीं करती बीजेपी? बताए नोटबंदी क्यों की थी? तब तो आपने कहा था 50 दिन दे दो। डेढ़ दो हजार लोग मर गए उस वक्त तड़प तड़प कर, लोगों के घरों में शादियां थी, लोग भूल गए। डेमोक्रेसी है भाई, Congress हो या बीजेपी, Congress बीजेपी से ऊपर उठकर वोटर को कैंडिडेट भी देखना चाहिए, कौन शख्सियत चुनाव लड़ रही है। निशान देखते हो बीजेपी Congress का तो कैंडिडेट का नाम देखो, क्या वो आपके सुख दुख में भागीदार बन सकता है? क्या आधी रात को आपका वो फोन उठाएगा? यदि कहीं पर कोई उसके ऊपर जुल्म होगा, अन्याय होगा, उसका फोन आएगा तो क्या ऐसा व्यक्ति है जो आपका फोन उठा सके? ऐसा व्यक्ति है जो 24 घंटे दरवाज़ा खुला रख सके, जिसके पास जाओ तो आप वो दम से आपका काम करा सके? ये बहाना नहीं करेगा मेरी तो चलती नहीं है, ज़्यादा करे तो कह दे आपने मुझे वोट नहीं दिया, मेरी पार्टी को वोट दिया, मेरे सिंबल को वोट दिया। बीजेपी और Congress दोनों के सिंबल निर्जीव हैं, दोनों के कैंडिडेट काम करते हैं। बीजेपी कह रही है आप हमारे कैंडिडेट को मत देखो, हमारे निशान को देखो।
कहाँ ले जाना चाहती है बीजेपी कंट्री को? केजरीवाल बंद हो गए, एक चीफ मिनिस्टर को बंद कर दिया इसलिए क्योंकि वो आपके काबू में नहीं आ रहा है। आप भूख, गरीबी, बेरोजगारी, महंगाई से लड़ना नहीं चाहते, काम करना नहीं चाहते। आप ईडी, इनकम टैक्स, सीबीआई का बेजा इस्तेमाल कर रहे हैं, मनमानी कर रहे हैं आप। हालात इतने ख़राब है कि Congress के खाते सीज हो गए, केजरीवाल बंद हो गए। आज इनके नेता आए हुए हैं, आप देखो जाके एयरपोर्ट से लेकर और पूरे जयपुर में बीजेपी के झंडे लगे हुए हैं सरकारी पोलों पर। किससे लड़े? पैसे की इनके पास कमी नहीं है, हमारे खाते सीज कर दिए, कैसे लड़ें? अब तो भगवान मदद कर रहे हैं और ये मानकर चलना पब्लिक का इसके बावजूद रेस्पॉन्स है। तो लोगों को समझना होगा, ये जो इतना बड़ा बीजेपी पैसा खर्च कर रही है, जगह जगह इनके प्राइम मिनिस्टर के जगह जगह होर्डिंग लगे हुए हैं, बीजेपी के होर्डिंग लगे हुए हैं, प्रचार हो रहा है, इतना पैसा आ कहाँ से रहा है? इलेक्ट्रोल बॉन्ड का इतना बड़ा घोटाला हुआ, इतने बड़े बड़े बीजेपी के झंडे लगे हुए हैं, क्या करें इनसे, कैसे मुकाबला करें? फाइव स्टार होटलों में इनकी मीटिंग ही हो रही है। अब ये युद्ध है। आज केजरीवाल को बंद किया गया, हो सकता है लोकसभा चुनाव के बाद हम सबका नंबर आ जाए Congress के नेताओं का। हम बचेंगे नहीं बचेंगे ये तो वक्त बताएगा। इस वक्त चुनौती बड़ी है।
सबसे बड़ा सवाल यहाँ पे क्या विशेष मुद्दे रहने वाले हैं चुनाव को लेकर?
विशेष मुद्दा एक ही है, बीजेपी तो अपना डायलॉग मार रही है कि हम 400 पार है, उनका कोई मुद्दा नहीं है। बिना गारंटी के गारंटी की बात करते हैं। हमारा मुद्दा एक है कि बीजेपी ने 10 वर्ष में एक भी वादा पूरा नहीं किया। गरीब, कर्मचारी, व्यापारी, मजदूर, किसान सब परेशान हैं। महंगाई ने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए, देश को कमजोर कर दिया इन्होंने। जो मुद्दे नहीं उनको मुद्दा बनाकर मुद्दों से ध्यान हटाने की राजनीति बीजेपी कर रही है। सावधान हो, लोकतंत्र को और संविधान को बचाने के लिए मौका आया, बीजेपी को हटाओ, तभी लोकतंत्र बचेगा, संविधान बचेगा। नहीं तो दहशत के इस माहौल में बीजेपी मनमानी करेगी और आने वाले समय में चुनाव बंद हो जाएंगे।
विधानसभा चुनाव में आपके सामने एक नया चेहरा था गोपाल शर्मा, जनता ने समर्थन नहीं दिया। इस बार क्या लगता है लोकसभा चुनाव में आपको?
आप ठीक कह रहे हैं, विधानसभा चुनाव में हमें मौका नहीं मिला, हम चुनाव हार गए, वो दर्द बड़ा है और आज तक भी वो दर्द नहीं निकला। लेकिन हर दिन एक जैसा नहीं होता। जो रात काली रात आती है और अंधेरा घेर लेता है तो उसके बाद उजाला भी होता है, ये प्रकृति का नियम है।
क्या लगता है इस बार कितना मार्जिन से आप वोट चुनाव जो है जीतने वाले हैं?
देखिए, मैं ये नहीं कह सकता कि मैं कितने मार्जिन से जीत पाऊंगा, नहीं जीत पाऊंगा, ये मेरे हाथ में नहीं है हार और जीत। हार और जीत तो सुदर्शन चक्र वाले के हाथ में, जनता के हाथ में। आज की स्थिति में तो हमारे पास सिर्फ 2 सीट है Congress के पास, बीजेपी के पास 6 सीट है। और हमारी स्थिति तो अब लोगों का जो समर्थन मिल रहा है उससे दिन पर दिन हम मजबूत हो रहे हैं। तो हम कमजोरी से जयपुर में मजबूती की तरफ बढ़ रहे हैं और चुनाव आते आते मुझे लगता है कि लोगों का समर्थन हमें मिलेगा। यदि लोगों ने हमें समर्थन दिया तो ये जयपुर की जनता की जीत होगी, जयपुर गूंजेगा लोकसभा में। और हम यदि जीतते हैं तो यूडी टैक्स खत्म हो जाएगा जयपुर में। ये तोड़ फोड़, ये मनमानी, ये गुंडागिर्दी, ये भ्रष्टाचार, ये नहीं चलेगा। हमारी योजनाएं हम बंद नहीं करने देंगे। यदि बीजेपी जीत गई जयपुर से और राजस्थान में पार्लियामेंट के चुनाव में तो 100 यूनिट बिजली भी बंद हो जाएगी, सारे काम बंद हो जाएंगे, फ्री दवा बंद हो जाएगी, सरकार की, Congress सरकार की सब योजनाएं बंद हो जाएगी। क्योंकि बीजेपी तो ये एक्सपेरिमेंट करती है कि किसी को कुछ मत दो, सब कुछ छीन लो, फिर भी आप बीजेपी को वोट दोगे तो ये होगा।
सर, एक अंतिम सवाल आपसे ये कि लगातार जो दावे किए जा रहे हैं बीजेपी द्वारा की बात कर ले कि जो Congress है भ्रमित करने का काम करती है और झूठ बोल के चुनाव जीती थी पिछली बार, क्या कहेंगे इस पर?
हम तो भ्रमित करके हम तो जीते भी नहीं, जीती भी बीजेपी है। हम क्या भ्रमित करेंगे, हमारे पास है क्या? हमारा तो राजपाट सारा लुट गया, हम कहाँ से भ्रमित करेंगे? भ्रमित तो वो करते हैं जिनके पास कुछ है, तो वो तो डबल इंजन है उनके पास, वो धुआं ज़्यादा फेंक रहा है तो वो ही काला भ्रम फैला कर सकते हैं, हमारे पास तो कुछ भी नहीं है।
तो ये थे pratap singh khachariyawas, जो कि मंजू शर्मा हैं, उनके सामने जयपुर शहर से चुनाव लोकसभा के प्रत्याशी हैं और चुनाव लड़ने के लिए पूरे पुरजोर से तैयारी कर चुके हैं और लगातार ये कह रहे हैं कि शुरुआती दिनों में इनकी स्थिति कमज़ोर थी, हाल फिलहाल जब ये मार्केट में निकले हैं, फील्ड में निकले हैं, तो कहीं ना कहीं इनकी मजबूती, जो Congress की मजबूत, जो Congress है वो मजबूत होती नजर आ रही है। अब देखने वाली बात ये होगी कि किस प्रकार से ये चुनाव जीतते हैं और कितने मार्जिन से अंतर रहता है। सहयोगी कैमरा पर्सन संजय शर्मा के साथ संदीप अग्रवाल, The Nagari Media, Jaipur.